आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को काजू, किशमिश और बादामगिरी के बारे में बताने वाला हूँ। इस वीडियो में जनरली मैं आपको इन तीनों के तरीकों के बारे में बताऊंगा कि इन तीनों चीज़ों का सेवन आपको किस तरीके से करना चाहिए, खाने का सही तरीका क्या है, जिससे कि आपको प्रॉपर हंड्रेड परसेंट फ़ायदा देखने को मिलेगा। यहाँ पर सबसे ज़्यादा लोगों को जो कन्फ्यूज़न होती है कि इन तीनों dry fruits का सेवन आखिर कब करना चाहिए, क्या सुबह खाली पेट सेवन करना चाहिए या फिर सुबह नाश्ता करने के बाद आपको इनका सेवन करना है या फिर रात में सेवन करना चाहिए। तो सबसे पहले यही डाउट मैं आपका क्लियर कर देता हूँ। देखिए, इन तीनों dry fruits का सेवन करने का जो सही तरीका है कि सबसे पहले आपको पूरी रात भर के लिए पानी में इसको भिगोना है। लेकिन पानी में भिगोने से पहले आपको दो ज़रूरी बातों के बारे में पता होना चाहिए। सबसे पहली बात यह कि इन तीनों dry fruits को आपको एक साथ पानी में नहीं भिगोना है, यानी कि सबसे पहले आप काजू और बादामगिरी को एक साथ पानी में भिगोइए और उसके बाद जाकर के किशमिश को आपको अलग से पानी में भिगोना है। और जो दूसरी बात आपको ध्यान में रखनी है कि किशमिश को पानी में भिगोने से पहले किशमिश को अच्छी तरीके से आप धो लें और उसके बाद जाकर के आपको किशमिश को पानी में भिगोना है। फिर पूरी रात भर आप पानी में भिगोएंगे और उसके बाद सुबह सुबह खाली पेट सबसे पहले आप किशमिश का सेवन करेंगे और उसके बाद जिस पानी में आपने किशमिश को भिगोया था वो पानी भी आपको पी जाना है। उसके बाद जो भी आपका सुबह का मॉर्निंग का रूटीन होगा वो आप फॉलो करेंगे। उसके बाद आप नाश्ता करेंगे और नाश्ता करने के ठीक बाद ही जो काजू है उसको आपको अच्छी तरीके से चबा चबा करके सेवन करना है। उसके बाद जो बादामगिरी है उसका भी छिलका आपको हटा लेना है और उसको बादामगिरी को भी अच्छी तरीके से आपको चबा चबा करके सेवन करना है। आप जितना चबाएंगे ना उतना आपको फ़ायदा देखने को मिलेगा और साथ में ही आपको एक गिलास हल्का गर्म दूध भी साथ ही साथ आपको पीते रहना है। अगर आप इस तरीके से जो मैंने अभी आपको तरीका बताया अगर आप करते हैं तो आपके शरीर में जो कमजोरी हो रही है ना वो धीरे धीरे कमजोरी दूर होना स्टार्ट हो जाएगी। इसके अलावा आपको काम काज में जो मन नहीं लग रहा है, आप काफ़ी जल्दी से थक जाते हैं, आपको पूरे दिन भर काफ़ी ज़्यादा थका थका सा महसूस होता है, काफ़ी ज़्यादा आपको आलस सा लगता है, तो ये जो तरीका मैंने आपको बताया ये काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा करने वाला है। इसके अलावा अगर आप अपने शरीर को हेल्दी और फिट रखने के लिए इन तीनों dry fruits का सेवन कर रहे हैं या फिर आपके शरीर में विटामिन्स की कमी हो गई है, मिनरल्स की कमी हो गई है, तो ये जो तरीका मैंने आपको बताया ये बहुत ही ज़्यादा आपको फ़ायदा करने वाला है। अगर आप इस तरीके से अगर कुछ ही दिन फॉलो करेंगे ना तो मात्र दो दिन के अंदर अंदर ही आपको रिजल्ट दिखना स्टार्ट हो जाएगा। और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर बात हो रही है हंड्रेड परसेंट बेनिफिट की, तो हंड्रेड परसेंट ये जो बेनिफिट है ये आपको तभी मिलेगा जब आपको इन तीनों dry fruits का सेवन करने का सही तरीका पता रहेगा। तो, तो यहाँ पर तो अभी मैंने सिर्फ एक ही सही तरीका बताया है कि अगर आप अपने शरीर को हेल्दी और फिट रखना चाहते हैं, आप अंदर से कमज़ोर हैं, तो उस केस में जो तरीका मैंने आपको बताया उस तरीके से अगर आप खाएंगे तो आपको प्रॉपर रिजल्ट देखने को मिलेगा। लेकिन अगर आपके शरीर में खून की कमी है, खून की कमी को बढ़ाना चाहते हैं, अगर आपको हड्डियों में काफ़ी ज़्यादा दर्द होता है, चलने फिरने में काफ़ी ज़्यादा तकलीफ होता है, आपको पेट से रिलेटेड कोई समस्या हो रही है, आपका पेट सही तरीके से साफ नहीं हो पाता, अगर आपको अपना वजन बढ़ाना है, वजन को घटाना है, या फिर आपको अपने बॉडी का स्टेमिना को बढ़ाना है, या फिर आपको अपने ब्लड प्रेशर को कंट्रोल रखना है, तो उस केस में इन तीनों dry fruits का खाने का अलग-अलग तरीका है। आपके बॉडी के नीड के ऊपर डिपेंड करेगा कि आपके शरीर में क्या तकलीफ है, उसके हिसाब से जो तरीका इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इन तीनों dry fruits का सेवन करने का, अगर आप उस तरीके से करते हैं तो आपको प्रॉपर हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देखने को मिलेगा।
तो ये वीडियो देखना आपके के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी और काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद मात्र इन तीनों ड्राई फ्रूट से आपके शरीर में हो रही तकलीफें धीरे धीरे दूर होना स्टार्ट हो जाएगी। तो आइए बिना देरी के फटाफट जानते हैं काजू, किशमिश और बादामगिरी खाने का सही तरीका क्या है। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आगे इस वीडियो में मैं आपको जो भी तरीके बताने वाला हूं उनमें तीन चीज़ें कॉमन रहने वाली है, यानी कि ये तीनों चीज़ें हर किसी में सेम रहेगी। तो जो सबसे पहली चीज़ है कि dry fruits को सेवन करने से पहले तकरीबन आपको छः घंटे पहले ही पानी में ज़रूर भिगोना है। दूसरा पॉइंट आपको ध्यान रखना है कि जो बादामगिरी है उसको आपको छील करके ही खाना है, बिना छीले आपको नहीं खाना है। अगर आप खाएंगे तो जो बादामगिरी है ना वो अच्छी तरीके से एब्जॉर्ब नहीं हो पाएगा और आपको प्रॉपर तरीके से फ़ायदा देखने को नहीं मिलेगा। और जो तीसरा पॉइंट आपको ध्यान रखना है कि जो किशमिश जिस पानी में आप भिगोएंगे वो पानी भी आपको साथ में पी लेना है, तभी आपको प्रॉपर रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो ये तीन पॉइंट आप जरूर ध्यान रखें, आगे जो भी मैं आपको बताने वाला हूँ ये तीनों चीज़ें सेम रहने वाली है। तो यहाँ पर जो सबसे पहला पॉइंट है कि अगर आप अपना वजन घटाना चाहते हैं, यानी कि वेट लॉस में आप किस तरीके से dry fruits का सेवन करेंगे, तो देखिए वजन को घटाने के लिए दो फैक्टर काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए 80% तो डाइट मैटर करती है और जो 20% है वो एक्सरसाइज मैटर करती है। तो यहाँ पर मैं 80% की बात कर लेता हूँ। 80% में मैं सिर्फ अभी dry fruits के बारे में बात कर रहा हूँ, क्योंकि ओवरऑल वजन को घटाने के लिए एक प्रॉपर तरीके से आपको डाइटिशियन से कॉन्टैक्ट करना है, वो जिस तरीके से आपको डाइट बताएंगे वो फॉलो करेंगे तब जाकर के आपको प्रॉपर रिजल्ट देखने को मिलेगा। dry fruits की अगर मैं बात करूँ तो सबसे पहले सुबह सुबह खाली पेट आपको काजू का सेवन करना है। जब आप काजू का सेवन करेंगे तो इससे आपको पेट से रिलेटेड जो समस्या हो रही है वो धीरे धीरे ठीक होना स्टार्ट हो जाएगी, आपका पेट सही तरीके से साफ होगा। जब आपका पेट की फंक्शनिंग इंप्रूव होगी ना तो आपको वजन कम करने में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी। जो किशमिश है उसका सेवन आपको नाश्ता करने के बाद में करना है, जिससे कि आपको अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। और अगर आप नाश्ते में कुछ ऐसी चीज़ों का सेवन करें तो आप साथ में भी किशमिश का सेवन जो वो कर सकते हैं। और जो बादामगिरी है उसका सेवन आपको रात में करना है, जब आप सोने जा रहे हैं उससे थोड़ी देर पहले, और एक गिलास हल्के गर्म दूध के साथ आपको सेवन करना है। यहाँ पर ये जरूर ध्यान रखना है कि जो दूध आप पियेंगे वो पतला दूध होना चाहिए, यानी कि या तो टोन दूध होना चाहिए या फिर डबल टोन दूध होना चाहिए। फुल क्रीम दूध या फिर और भी जो अदर दूध है उनका आपको इस्तेमाल नहीं करना है, आप पतले दूध का इस्तेमाल करें। और बादामगिरी को भी साथ में अच्छी तरीके से आपको चबा चबा करके सेवन करना है, जिससे कि वजन को घटाने में बहुत ही ज़्यादा आपको हेल्प मिलने वाली है। तो इस तरीके से आप फॉलो करें। बाकी जैसा मैंने आपको बताया ये एक प्रॉपर तरीके से आपको डाइट फॉलो करनी होगी, तो आप डाइटिशियन से कॉन्टैक्ट करें। और ट्वेंटी परसेंट एक्सरसाइज मैटर करती है तो एक्सरसाइज भी जरूर करें। यहाँ पर जो दूसरा पॉइंट है कि अगर आप अपना वजन बढ़ाना चाहते हैं, वेट गेन की अगर मैं बात करूँ तो dry fruits का खाने का तरीका जो है वो थोड़ा अलग है। सबसे पहले आपको सुबह सुबह खाली पेट किशमिश का सेवन करना है। जब आप किशमिश का सेवन करेंगे तो आपके शरीर में खून की कमी जो है वो नहीं होगी, प्रॉपर अमाउंट में आपके शरीर में खून बनेगा, जिससे कि आप जो भी खाना खाएंगे वो खाना आपके शरीर में लगेगा, जिससे कि वजन को बढ़ाने में आपको काफ़ी ज़्यादा मदद होगी। और ये बात जरूर ध्यान रखना है कि किशमिश का पानी भी आपको साथ में जरूर पीना है। उसके बाद आप जो है मॉर्निंग रूटीन अपना फॉलो करेंगे। उसके बाद नाश्ता करने के बाद ही आपको काजू और बादाम गिरी का भी सेवन करना है और साथ में आपको एक गिलास हल्का गर्म दूध भी आपको पीना है। और काजू और बादाम गिरी भी आपको अच्छी तरीके से चबा चबा करके सेवन करना है, या फिर आप नाश्ते में कुछ ऐसी चीज़ों का सेवन कर रहे हैं तो आप साथ में भी काजू और बादाम गिरी का सेवन जो है वो कर सकते हैं।
उसके बाद पूरे दिन भर आप जो ऐसी डाइट ले जिसमें प्रोटीन की मात्रा ज़्यादा है, जो आपके वजन को बढ़ाने में मदद करेगी। और उसके बाद शाम के समय में जब आप एक्सरसाइज कर लेंगे, वर्कआउट कर लेंगे, तो उसके बाद में भी आप काजू और बादाम गिरी का सेवन जो वो कर सकते हैं। और उसके बाद जब आप रात में सोने जाएंगे तो उस टाइम पर आपको मखाना पाउडर का इस्तेमाल करना है और साथ में आपको काजू पाउडर का भी इस्तेमाल करना है। पाउडर बनाने के लिए सबसे पहले आप काजू को घी के साथ या फिर ड्राई रोस्ट भी सिंपल कर सकते हैं। जब आप रोस्ट करेंगे, जैसे ही काजू हल्का लाल हो जाए उसके बाद आपको जो है काजू को अलग हटा देना। उसके बाद फिर मखाने को आपको रोस्ट करना है। मखाना जैसे आप डालेंगे फिर आपको स्टिक को जो हिलाते रहना है और थोड़ी देर बाद मखाना भी जो है वो रोस्ट हो जाएगा। आप जो अपने थंब से दबा करके देख सकते हैं, एक अच्छी सी आवाज़ उसमें आती है। जब इस तरीके की आवाज़ आना स्टार्ट हो जाए तो समझ जाए मखाना भी रोस्ट हो गया। तो उसके बाद आपको क्या करना है, इन दोनों को आपको पाउडर फॉर्म में बना लेना है सिंपली मिक्सर में पीस करके। और उसके बाद अलग-अलग जब आप इनको पीस लेंगे तो एक साथ आपको अच्छी तरीके से इन दोनों पाउडर को मिक्स कर देना है और अच्छी तरीके से एक एयर टाइट कंटेनर में आपको स्टोर करके रख देना है। और उसके बाद डेली रात में आपको ये प्रोसीजर फॉलो करना है। एक गिलास हल्के गर्म दूध के साथ आपको एक चम्मच या फिर आप दो चम्मच भी मिला सकते हैं, अपने बॉडी वेट के हिसाब से देख लें। एक चम्मच आप जो इसमें मिलाएंगे और अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद आप इसका सेवन जो वो कर लें। और उसके बाद आपको नींद भी अच्छी आएगी, आपकी मसल्स रिकवरी में काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, वजन को बढ़ाने में काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा करेगा। और भी इस तरीके से अगर आप सेवन करेंगे तो आपको शरीर में ढेरों फ़ायदे आपको मिलने वाले हैं। तो ये तरीका आप जरूर फॉलो करें, आपको रिजल्ट जो है कुछ ही दिनों में दिखना जो वो स्टार्ट हो जाएगा। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि आप लोग सोच रहे होंगे कि आखिर कितना बादामगिरी का सेवन करना है, कितना किशमिश का सेवन करना है, कितना काजू का सेवन करना है। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको वीडियो के एंड में बताने वाला हूँ कि कितनी क्वांटिटी में आप सेवन करेंगे तो जिससे कि आपको प्रॉपर हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो वीडियो को पूरा जरूर देखें। यहाँ पर जो तीसरा पॉइंट है कि अगर आपके शरीर में खून की कमी है, खून की कमी को पूरा करना चाहते हैं तो उस केस में सबसे पहले आपको सुबह सुबह खाली पेट जो आपने पूरी रात भर किशमिश पानी में भिगो करके रखे थे वो उस किशमिश का सेवन करना है और साथ में उस पानी का भी सेवन कर लेना है। यहाँ पर अगर मैं एक टिप की बात करूँ तो अगर आपके पास तांबे की बोतल है तो उस तांबे की बोतल में आप पूरी रात भर के लिए पानी भर करके रख दें और सुबह सुबह जब आप किशमिश खा लेंगे उसके बाद जब आपको प्यास लगेगी तो उसके बाद आपको उस तांबे की बोतल से पानी पीना है, जिससे कि खून की कमी को पूरा करने में ये भी आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। उसके बाद आप सुबह नाश्ता कर लेंगे और नाश्ता करने के ठीक थोड़ी देर बाद ही आपको काजू और बादाम गिरी का सेवन करना है, या फिर आप नाश्ते में कुछ ऐसी चीज़ों का सेवन कर रहे हैं तो आप साथ में भी कर सकते हैं। उसके बाद पूरे दिन भर आप कुछ ऐसी चीज़ों का सेवन करेंगे जिनमें आयरन की मात्रा काफ़ी अच्छी प्रेजेंट है, जैसे कि चुकंदर का सेवन करें, गाजर का सेवन करें, ये चीज़ें काफ़ी ज़्यादा मदद करेगी। आप अनार का सेवन करें और साथ ही साथ ट्राई जरूर करें कि एक फल का सेवन आपको पूरे दिन भर में ज़रूर करना है। उसके बाद आपको शाम के समय में दो खजूर का सेवन करना है। आप स्टार्टिंग में एक खजूर का सेवन करें, फिर धीरे धीरे आप जो उसकी क्वांटिटी दो कर दें। खजूर भी उस केस में आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा करेगा, खून की कमी काफ़ी तेज़ी से पूरी होगी। और उसके बाद रात में सोने से थोड़ी देर पहले आपको मखाना पाउडर का इस्तेमाल करना है। जो मखाना है सिंपली आपको रोस्ट कर लेना है, जैसे मैंने आपको पहले बताया, और मिक्सर में पीसेंगे तो पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। उसके बाद सिंपली एक गिलास हल्के गर्म दूध में आपको एक चम्मच मखाना पाउडर डालना है, अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद आपको पी लेना है। उसके बाद जब आप सोएंगे तो आपको नींद भी काफ़ी अच्छे तरीके से आएगी, आपके शरीर में खून की कमी जो है वो पूरी होगी।
साथ ही साथ आपके शरीर में मखाना से और भी काफ़ी सारे फायदे देखने को मिलते हैं। कैल्शियम भी इसमें काफ़ी अच्छी मात्रा में प्रेजेंट है, जिससे कि ओवरऑल आपकी बॉडी को हेल्दी और फिट रखने में भी ये काफ़ी ज़्यादा मदद करेगा। यहाँ पर जो फोर्थ पॉइंट है कि अगर आपकी हड्डियाँ कमज़ोर है, हड्डियों को मजबूत करना चाहते हैं, तो उस केस में सबसे पहले आपको सुबह सुबह खाली पेट किशमिश का सेवन करना है। किशमिश आपके शरीर में खून की कमी को तो पूरा करता ही है, साथ ही साथ आपके हड्डियों में जो दर्द हो रहा है उस दर्द को भी धीरे धीरे कम करने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। उसके बाद जब आप नाश्ता कर लेंगे तो नाश्ता करने के बाद में आपको बादामगिरी का सेवन करना है और साथ में ही आपको एक गिलास हल्का गर्म दूध भी साथ ही साथ आपको पीते रहना है। बादामगिरी को आपको अच्छी तरीके से चबा चबा करके सेवन करना है। उसके बाद आपको सीधा रात में आपको काजू पाउडर और मखाना पाउडर एक गिलास हल्के गर्म दूध में आपको मिला करके सेवन करना है। जैसे मैंने आपको पहले बताया कि सेम आपको काजू को रोस्ट कर लेना है, उसके बाद मखाने को भी रोस्ट कर लेना है और उन दोनों का ही आपको अलग अलग पाउडर बना करके दोनों को मिक्स करने के बाद आपको एक गिलास हल्के गर्म दूध में एक चम्मच डालना है और अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद थोड़ा सोने से थोड़ी देर पहले आपको इसका सेवन करना है। अगर आप करेंगे तो इससे मैं आपको बता दूं कि मखाने में कैल्शियम की मात्रा काफ़ी ज़्यादा प्रेजेंट है, साथ ही साथ काजू में कॉपर की मात्रा काफ़ी अच्छी प्रेजेंट है, जिससे कि हड्डियों की जो डेंसिटी है वो बनी रहती है, वो कम नहीं होती है। हड्डियों को मजबूत करने में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी। तो आप इस तरीके से कुछ ही दिन फॉलो करेंगे तो आपको सात दिन के अंदर अंदर ही रिजल्ट दिखना स्टार्ट हो जाएगा। आपको चलने फिरने में जो तकलीफ हो रही थी वो धीरे धीरे ठीक होना स्टार्ट हो जाएगी। आपकी जो हड्डियाँ है ना वो प्रॉपर तरीके से मजबूत बनेगी। और अगर आप अपने मसल्स को गेन करना चाहते हैं तो उस केस में जब आप वर्कआउट करेंगे, जिम करने के बाद आपको काजू और बादाम गिरी का सेवन कर लेना है, जिससे कि मसल्स को गेन करने में भी आपको काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी। यहाँ पर जो फिफ्थ पॉइंट है कि अगर आप अपने शरीर के स्टेमिना को बढ़ाना चाहते हैं तो उस केस में सबसे पहले आपको सुबह सुबह खाली पेट किशमिश का सेवन करना है। किशमिश स्टेमिना को बढ़ाने में आपको काफ़ी ज़्यादा मदद करेगा। उसके बाद जब आप नाश्ता कर लेंगे तो नाश्ता करने के बाद ही आपको एक गिलास हल्के गर्म दूध में आपको आधा चम्मच काजू पाउडर जो है वो आपको मिक्स करना है। काजू पाउडर बनाना मैंने आपको पहले बताया था, तो सेम उसी तरीके से पाउडर आधा चम्मच ही आपको दूध में मिलाना है। और उसके बाद आपको जो बादाम गिरी है उसका सेवन आपको साथ में करना है, अच्छी तरीके से चबा चबा करके आप करेंगे तो आपके शरीर में काफ़ी तेज़ी से आपको इंस्टेंट एनर्जी मिलना स्टार्ट हो जाएगी। और जब भी आपको कमजोरी महसूस हो इस तरीके से आप सेवन करेंगे तो शरीर के स्टेमिना को बढ़ाने में आपको काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगा। यहाँ पर जो सिक्स पॉइंट है कि अगर आपको पेट से रिलेटेड समस्या है, आपका पेट सही तरीके से साफ नहीं हो पा रहा, आप अपनी पेट की समस्या को ठीक करना चाहते हैं तो उस केस में सबसे पहले आपको सुबह सुबह खाली पेट काजू का सेवन करना है। काजू पेट से रिलेटेड समस्याओं को ठीक करने के लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद है। जब आप इसका सेवन करेंगे तो इससे आपका जो पेट है वो सही तरीके से साफ होगा और साथ ही साथ पेट की फंक्शनिंग को इंप्रूव करने में भी काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद है। जब आप कुछ ही दिन सेवन करेंगे ना तो आपको कुछ ही दिन बाद आपको रिजल्ट दिखना जो स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद नाश्ता करने के बाद आपको बादाम गिरी और किशमिश का सेवन करना है और उसके बाद रात में सोने से थोड़ी देर पहले आपको एक चम्मच मखाना पाउडर एक गिलास गर्म दूध के साथ आपको सेवन करना है। जब आप सेवन करेंगे तो मखाने में फाइबर की मात्रा काफ़ी अच्छी प्रेजेंट है, जिससे कि ओवरऑल पेट को हेल्दी रखने में आपको काफ़ी ज़्यादा मदद मिलने वाली है। और यहाँ पर जो लास्ट सेवन चीज़ है कि अगर आप अपनी दिमाग की शक्ति को इंप्रूव करना चाहते हैं, मेमोरी पावर को इंप्रूव करना चाहते हैं, तो उस केस में यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि सुबह सुबह खाली पेट तो आपको किशमिश का सेवन करना है।
उसके बाद जब आप नाश्ता कर लेंगे तो नाश्ता करने के बाद में आपको बादाम गिरी का सेवन करना है अच्छी तरीके से चबा चबा करके एक गिलास हल्के गर्म दूध के साथ। और उसके बाद जब आप रात में सोने जा रहे हैं तो सोने से थोड़ी देर पहले एक गिलास हल्के गर्म दूध में आप आधा चम्मच काजू पाउडर जो है वो आपको मिला करके सेवन करना है, जिससे कि मेमोरी पावर को बूस्ट करने में, ठीक करने में आपको काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी। आप जो सामान रख करके भूल जाते हैं, आपकी याददाश्त जो कमज़ोर हो रही है वो धीरे धीरे ठीक होना स्टार्ट हो जाएगी। और यहाँ पर जो लास्ट पॉइंट मैं ऐड करूँगा कि अगर आपका ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ रहता है, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करना चाहते हैं, तो उस केस में यहाँ पर मैं आपको सिर्फ किशमिश के बारे में बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको किशमिश को पूरी रात भर के लिए पानी में भिगोना है और सुबह सुबह आपको किशमिश का सेवन करना है खाली पेट ही, और साथ में आपको पानी भी पी लेना है। जब आप खाली पेट किशमिश का सेवन करेंगे तो ब्लड प्रेशर जो बढ़ा हुआ है उसको कंट्रोल करने में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी। लेकिन यहाँ पर जो काजू और बादाम गिरी है, आपका ब्लड प्रेशर कितना है उसके ऊपर ये डिपेंड करेगा कि कितना आपको इसकी क्वांटिटी सेवन करनी है। तो उस केस में आप एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें, कितना ब्लड प्रेशर है, किस हिसाब से आपको सेवन करना है, डॉक्टर आपको अच्छी तरीके से बता पाएंगे। आपको अपनी मर्जी से सेवन नहीं करना है, लेकिन किशमिश ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में आपको फ़ायदा मिलेगा, फिर भी आपको एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करना है। अब बात करते हैं कि इन dry fruits का आखिर आपको कितना इस्तेमाल करना है। क्वांटिटी की बात कर लेते हैं तो जो बादामगिरी है उसका आपको चार से पाँच पीसीस बादामगिरी का इस्तेमाल करना है। जो काजू है उसका भी आपको चार से पाँच पीसीस काजू का इस्तेमाल करना है, और जो किशमिश है आप जो है आठ पीसीस किशमिश का इस्तेमाल जो वो कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अगर आप कोई और dry fruits का भी इस्तेमाल करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं, लेकिन देखिए हर dry fruits की क्वांटिटी आपको लिमिट में ही रखनी है। जैसे मैंने आपको बताया था कि खून की कमी को अगर आप पूरा करना चाहते हैं तो आप खजूर का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो स्टार्टिंग में आप एक ही खजूर का इस्तेमाल करें, फिर धीरे धीरे आपको क्वांटिटी बढ़ानी है और दो से ज़्यादा खजूर का आपको इस्तेमाल नहीं करना है। आप अंजीर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, तो स्टार्टिंग में एक ही अंजीर का सेवन करें, उसके बाद जाकर के आपको धीरे धीरे क्वांटिटी बढ़ानी है तो आप दो अंजीर का सेवन जो वो कर सकते हैं। और भी काफ़ी सारे dry fruits हैं, पिस्ता का आप सेवन कर सकते हैं। तो इन dry fruits का सेवन करेंगे तो ओवरऑल आपके शरीर को हेल्दी और फिट रखने में काफ़ी ज़्यादा आपको मदद मिलेगी। यहाँ पर मैं आपको बात करूँ कि अगर आपको अपना वजन बढ़ाना है तो उस केस में आप इन dry fruits की क्वांटिटी जो है वो बढ़ा सकते हैं, लेकिन ज़रूरत से ज़्यादा आपको नहीं बढ़ाना है, क्योंकि जब आप इन dry fruits को ज़रूरत से ज़्यादा सेवन करेंगे तो फिर आपको पेट से रिलेटेड दिक्कत हो सकती है। इसलिए लिमिट क्वांटिटी में इस्तेमाल करें ताकि आपके शरीर को प्रॉपर तरीके से फ़ायदा आपको मिलेगा। देखिए ये ड्राई फ्रूट जो मैंने आपको तरीके बताए, जितने भी आपके शरीर में जो तकलीफ हो रही थी उसके हिसाब से जब आप सेवन करेंगे तो आपको फ़ायदा मिलेगा। साथ ही साथ हृदय को हेल्दी रखने में भी काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। इसके अलावा कैंसर से भी आपको बचाएगा, ब्लड शुगर लेवल को भी कंट्रोल रखता है। ओवरऑल आपके शरीर की फंक्शनिंग को इंप्रूव करने में dry fruits काफ़ी ज़्यादा फायदा करेंगे। तो हर किसी को इन dry fruit का सेवन जो है जरूर करना चाहिए। उम्मीद करता हूँ आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। आप मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताना कि आपको ये वाली वीडियो कैसी लगी। फिलहाल के लिए आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you so much watching this video. बहुत बहुत धन्यवाद।